ओम शांति।
मामिकम याद करने की प्रैक्टिस करो। उठते बैठते चलते फिरते बाप कहते मुझ मोस्ट बिलवड बाप को याद करो। तुमको कैसा वर्षा देता हूँ? तो माँ बाप से दुआएं लेने के लायक बनना चाहिए। इसने भी बना ब्रह्मा ने, इसने भी लौकिक बाप की बहुत दुआएं ली है, बाप की बहुत सेवा की है, बाबा की आशीर्वाद मिली ना, सबकी सर्विस की तो आशीर्वाद मिली है ना। सेवा करने का जो भाव होता है ना, उससे आशीर्वाद मिलती है। दिल से करना चाहिए ना, दिखावे से क्या। कहीं करके भी सुनाते रहते हमने ये किया ये किया ये किया, वो कोई सेवा थोड़ा है, वो तो मतलब की सेवा है। सेवा करो, जताओ नहीं, सुनाओ नहीं कि मैं तुम्हारे लिए क्या करता क्या करती। बाबा अपना एग्जाम्पल सुना रहे कि देखो शिव बाबा Brahma baba के बारे में बता रहे क्या कि देखो इन्होंने कैसे सेवा की, दुआएं ली, तुम भी दुआएं लो। माँ बाप की आशीर्वाद आगे बढ़ाती है। कई सोचते हैं कि अरे माँ बाप को तो कोई समझ ही नहीं है। अरे आशीर्वाद लो, दुआएं लो उनसे, उनसे बात करने का सलीका सीखो। इतना तो कर सकते हो, और कुछ नहीं कर सकते तो इतना ही तो कर लो। जो अपने लौकिक माँ बाप की वैल्यू नहीं करता वो पारलौकिक या अलौकिक की क्या करेगा। वैल्यू करना और रिगार्ड करना ये तो भगवान का पहला असूल है ना, ये सिखाता है भगवान। आपस में भी संगठन में रहते हो, एक दो का रिगार्ड ही नहीं है, बात करने का सलीका नहीं बड़ों से छोटों से, तो क्या आशीर्वाद मिलेगी? बताओ बताओ क्या मिलेगी आशीर्वाद? आशीर्वाद तो दिल से ही दी जाती है, दुआएं दिल से ही मिलती है। तो किसी का दिल दुखाओगे तो कैसे आगे बढ़ोगे? आगे बढ़ने के लिए दुआएं चाहिए, और वो दुआएं माँ बाप की, चाहे लौकिक है चाहे अलौकिक है चाहे पारलौकिक है। तीन बाप है ना, तो तीनों से मिलनी चाहिए। श्रीमत परमान चलो, उनके दिल से दुआ निकलेगी।
उनकी सेवा करने के लिए Baba ने मना किया क्या? लौकिक माँ बाप की सेवा करने के लिए मना किया कहीं? हाँ। अपनी ही बुद्धि से चलते हैं। लौकिक माँ बाप की सेवा करो, अच्छे से पालन पोषण करो, बस दुआ मिलेगी। सुनाते रहोगे, बात करने का सलीका नहीं सीखोगे तो दुआएं नहीं मिलती। उनकी दुआएं ही आगे बढ़ाती हैं। इसीलिए करते हुए जताना नहीं चाहिए। करना है तो दिल से करो, सुनाना नहीं चाहिए। करने वाला तो Baba है, हम कहाँ से करेंगे किसी का। तो जब याद रहेगा Baba तो तो याद रहेगा ना कि सबकी दुआएं लेनी है, चाहे बड़ा हो कहीं छोटा हो, छोटे से छोटे के भी दुआ लो। जब इस तरह से चलना आएगा ना तो संगठन में कभी आपकी किसी के साथ खिटपिट नहीं होगी।
ओम शांति।